दोस्तो हमारे चैनल वॉल्यूट ब्लिंकर पर आपका स्वागत है कटीना कैफ विकी कोशल के बीच क्लोजनेस दिनों दिन बढ़ती जा रही है और विकी कोशल के बयान इस बात को कंफिर्म कर रहे हैं किनके बीच प्यार की खिच्णी पक रही है कटीना कैफ भी अब किसी लव ट्रैंगल मों लजना नहीं चाहती है इसलिए वो विकी के आंसर को क्रॉस नहीं कर रहे हैं इस बीडियो में हम आपको विकी कोशल के कटीना कैफ पर वो चार बयान बताएंगे जो इशारा कर रहे है कि बॉल्यूट के ये दोन इस्तार अब रियूमर कपल नहीं रही बल्कि मुहबबत की नहीं किताब लिख रही है विकी कोशल ने कटीना कैफ पर सबसे पहले चुपी तोड़ी तो फैंस शौर हो गई कि अफेर की खबर अफ़बा नहीं बलकि एकदम सच्च है देकीन एक इंट्रीव में सबसे पहले कहा था मुझे लगता है कि प्यार सबसे अच्छा एसास है कोई खुद को प्यार का नुप करती हुए सबसे अच्छे दौर में पाता है वो जो कुछ भी करता है जोश और इरादों के साथ करता है मुझे लगता है कि ये रियल में बैस फिलिंग है विकी कोशल का आंसर और फिर इस आंसर पर उनका मुस्कराना बताता है कि छिप छिप कर जो मलाखाते होती है वो कोई नॉर्मल नहीं है कॉमन फ्रेंड के घर पर मिलना भी रिलेशन्शिप का ही पार्ट है एक और इंट्रिव में विकी कोशल से कटियना कैप पर सवाल पूछा गया तो वो पोजेसिव हो गए उन्होंने अपने अफेर को डिफेंड करती है जवाब दिया मैं जानता हूँ मीडिय अपना काम कर रही है हम पबिक लाइफ में होते हैं तो लोगों को भी हमारे बादे में सब को जानने का मन होता है वो सब ठीक है लेकिन मुझे क्या बताना है और क्या नहीं ये मेरे हाथ में होना चाहिए मैं अपनी निजी जिन्दगी को डिसकेशन का हिस्सा नहीं बनाना चाहता जाहिर है विकी Koshal के जवाब फैंस को हजब नहीं हुगा कटीना कैप को लेकर उनका एक्स्ट्रा अलटोना काम नहीं आया फैंस कहने लगे की कोशल कैट की डर से अब कुछ नहीं बता रहे विकी कोशल फिल्म प्रमोशन करने पहुँचें और कटीना कैफ से छोड़ा सवाल न हो ऐसा हुई नहीं सकता विकी सेंटीव में अफेयर वो घुमा कर सवाल किया गया तोनों ने कहा ये मेरी निजी जिन्दगी है और इसे मैं गार करना चाहता हूँ अगर आप इस बारे में बात करते हैं तो इससे बातें फैलती हैं फिर गलत फैमिया फैलती हैं और मैं अपनी लाइफ में ऐसा नहीं चाहता हूँ मुझे लगता है ये बहतर होगा कि मैं अपनी परसनल लाइफ को लेकर थोड़ा सतर कर हूँ और मैं इस समय किसी भी चीज को लेकर खुल कर बात नहीं करना चाहता हूँ ये तो विकी कोशल के तीन बयान है जो अलग लग है किसी में प्यार को बैस पताया तो कहीं सवालों से बचने की कोशिस की एक बार तो विकी कोशल ने कैट से जोड़े सवाल पर अंसर देते हुए का इस बारे में किसी को सफाई देने की जरूरत नहीं है कई बार मैं अपनी निजी जिन्दगी को लेकर बहुत उपन हो जाता हूँ ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं जूट नहीं बोल सकता एक बार जब आप जूट वो लेंगे तो उसे छफाना पड़ेगा और फिर इसके बार जूट लगातार बढ़ते जाएंगे मैं सच कहूँ चिसमें कोई स्टोरी नहीं है विकी कोशल के चार बयान उनके और कैट के रिलेशन्शेप पर बहुत कुछ कह रही है उनके जबाब बता रहे हैं कि कटीना से बढ़ती नस्देगे और फैंस जो सोचते हैं उसमें कुछ भी गलत नहीं है गौर करने वाली बात यह है कि विकी कोशल इसके बाद कैट से जुड़े सवाल से बचने लगे एक इंट्रिवू में उनकी अपकमिंग फिल्म और करियर से जुड़े ही सवाल किये गए जबकि कहीं भी कटीना कैप का नाम नहीं था लेकिन कहते हैं दुगा बहीं उड़ता है जहां आग लगती है विकी और कटीना कैप का फियर की खबर भी इसी बात पर मोहर लगाती है दोस्तों बॉल विर्स तो जुड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शेर करें और वीडियोस को ज़रूर लाइक करें